हेलो एवरीवन अब मैं आपको दिखाने जारी हूँ दीदी लोगों ने जेवी खाद बनाई है यह देखिए कि खाद तयार हो रही है उनको बोरियों से डखाया गया जिसे इन में एकडम से दूखना पड़े यह देखिए कैसे तयार हो रही है कुछ दिनों के बाद यह पूरी तयार हो जाएगी फिर आप इसको यूच कर सकते हो यहां पर इनोंने कुछ पत्ते गोबर सब मिक्स करके रखावा है और रखा रखा अच्छी तरह से और कुछ वहां पर तयार करावा है कोबर और पत्ते ऐसे तयार की जारी है अगर इनसान चाहे तो इसके पाल बहुत काम है कुछ ना कुछ अपने के लिए रोद्यार निकाल सकता है अगर करने और चाहे तो अब मैं आपको उनके कुछ फल के पेड़ दिखाती है अम्रूत का पेड़ जिसमें अम्रूत की फूल आ चुके हैं यह संत्रे का पेड़े देखिए एक कठाल का पेड़े इसमें कठाल लग रखें बहुत भरा हुआ है पेड़ कितना बड़ा पेड़े आगे भी पेड़े यह अम्रू का पेड़े देखिए कितना छोटा रही है कितना अच्छा लगता जब अपने हाथ से वगाए वे फोजहों से फल निकलता है यह मोसमी का पेड़े इसमें भी मोसमी लगा भी है सब फ़लों में फ़ल निकल रहे हैं सब पेड़ों से फ़ल तेयार होने वाले हैं और लीची देखिए यह आम का पेड़ है इसमें आम लगे वे हैं फैंक यू एवरिवान आप लोग मेरी एसी वीडियो देखती रही है मैं आपको नेचर से रहाती रहेंगी आपको नेचर के बादे में दिशाती रहेंगी कि नेचर किती फुस्चछत होती है पर कपी हमें कितना उफ़ार देती है कि आ है